आज हम छठीक अक्षा का हिंदी का तीन नमबर वाला लेशन पाथ धर्य का पाथ परेंगे क्लासिक सौर हिंदी तीन नमबर पाथ तो अजिपूरहिम तुमा लोके साइज अबा पाथ का नाम है धर्य का पाथ ये एक जातक कथा है गौतम बुद्ध के जिबन से संबंधित नीटी पर कथाओं को हम जातक कथा के रूप में जानते हैं इस पाथ में धर्य के महत्त के बारे में बताया गया है पात्तु नाम धर्य पाथ ये एक जातक कथा गौतम बुद्ध जीज अने बुद्ध धर्मर प्रसार करेशिल गौतम बुद्ध जिबन और लगत जरीत नीटी हिक्खामुलग जिखनी कथा हाधु अमी पाउं येखनी के जातक कथा वुली कथा पुराने जमाने की बात है बहुत पुरोना उटिटोर कथा गौतम बुद्ध एक गाउं से दूसरे गाउं पैदल जा रहे थे गौतम बुद्धों एकहन गाउं और पुरा आनेखन गाउं लोई खुजरे गोयासिल साथ में उनके सिश्च भी थे त्यों लोगत साथ में त्यों हिस्च हकलू आसिल उस दिन बहुत गर्मी थी हे दिना खन बर गरम आसिल क्षन भार विश्राम के लिए वे एक ब्रिक्ष के नीचे त्रीन पर बैठ गे। किसु हमोई जिरोनी भाबे एजुपा गौसर तौलाट नीचे एक ब्रिक्ष की नीचे एजुपा गौसर तौलाट ट्रीन पर बैठ गे घाहने बोही पुरिले उन्होंने एक शिष्य से कहा टेओं जोन हिस्सो कोले बहुत प्यास लगी है बहुत प्यास लगी से कहीं से थोड़ा जल ले आओ कहीं से थोड़ा जल ले आओ गोरबार प्रावला पानी लोया हा शिष्य ने आस पास देखा हिस्सो जने उसरे पाजरे साले वहां एक चोता सा पोखर था ताथ एता होरू पुखुरी असिल पोखर में एक बैल जल पी रहा था पुखुरी त एता गोरूय पानी खाया सिल शिष्य वहीं से जल लेने के लिए आगे बढ़ा हिस्सो जने तारप्राई पानी आनी बोले आग बही गोल उसे देखकर बैल दर गया तेउक देखी गोरू तुए भॉय खाले और जल से होता हुआ निकल भागा और पानीर पोर दिये डोरी गुसी गोल इससे जल गंदा हो गया तारप्र पानी आनी लेटेरा होई गोल गंदा होई गोल सिष्य ने सोचा हिस्सो जने भावीले गंदा जल गुरू के लिए ले जाना ठीक नहीं होगा गुरूर कारोने ले तेरा पानिखने लोई जटू ठीक नहों बो वो फिर आगे बढ़ा तेव टार पिसट अग बही ले चारो तरफ देखा सारी फले साले पर उसे जल का दूसरा श्रोत दिखाई नहीं दिया किन्तू तेव पानिर आरू आन उटखो बिसारी ना पाले वो ठक गया तेव भागोर लगिले वापस आकर उसने सारी घतना बुद्ध को सुनाई घुरिया ही गुटे घतना तो बुद्धक जोनाले शिश्य की बात सुनकर बुद्ध मुस्कुराए और बोले हिस्सर कठा हुनी बुद्ध देबे हाहीले आरू कोले पुना तुम उसी पोखर के पास जाओ अको तुमी हे पुखुरितो शलके जुआ अगर इस बार भी जल गंदा हो जो दी ए बारू पानिहनी लेटेरा होय तो कुछ समय रुक जाना ते त्या होले अलब हमोर रोईडिबा पर जल लेकर ही लोटना किन्तु पानी लोई है घुरिबा बुद्ध की आज्या मानकर शिशक वहापुना गया बुद्ध देबर आदेख मानी ही सोजन तालोर अको गोल इस बार उसनी देखा की जल निर्मल है ए बार तेओं देखीले जे पानी हीनी सफा होया से गंदगी नीचे बैद गई है जी खीनी लेटरा सेले हे खीनी तलोर पोरीगोल शिश्य आप पात्र में जल भर कर बुद्ध के पास लोटा खीस्सोजन ए बार एता पात्रत पानी लोई बुद्ध देखा बुर सोरले घुरिय हीले बुद्ध ने उसे पास बुला कर कहा बुद्ध देखा बुद्ध देखा बे तेओं को सोरले माती को ले इस छोती सी बात को तुम सदा याद रखना ए खोरू को था तू तुम्ही खोदाय मनत रखिबा इससे तुम्हे धर्य का पात्र मिलेगा यारपरा तुम्ही धोर्जर पात ही की बुले पाबा जब भी तुम्हारा मन अशांत हो जेतियाय तुम्हार मनत अखन्ती होई तो उसे थोड़ा समय देना तेतिया अलप हमोई दिबा मन की मलीनता और अशांती बैत जाएगे मनर जी मलीनता अरु अखन्ती हेया नाइके होई जाबो मन अपने आप शांत हो जाएगा मनतु अपुना अपुनी हांत होई पोरिगो निजे निजे हांत होई पोरिगो बुद्ध की अन्मोल बाते सुनकर सिश्यका चित प्रशन हो गया बुद्धर ए मुल्लबान कथाबुर हुनी ही सजनर मनतु आनंदित होई पोरिल एखीनी होई से पात्तूर माँ पोहिव डिलू एबार आरो अर्ठा खीनी हो बुजाई डिलू तुमालो के एबार नीजे पोहिव ले सेस्ता कोरिबा आको एबार पोहिव रिसु साइलौ धर्य का पात जातक कथा गोतम बुद्ध गोतम बुद्ध के जीवन से संबन्धित नीती परक कथाओं को हम जातक कथा के रूप में जानते हैं इस पात में धर्य के महत्त के बारे में बताया गया है पुराने जमाने की बात है गोतम बुद्ध एक गाउं से दूसरे गाउं पैदल जा रहे थे साथ में उनके शिश्य भी थे उस दिन बहुत गर्मी थी क्षन भर बिश्राम के लिए वे एक ब्रिक्ष के नीचे ट्रीन पर बैठ गए उन्होंने एक शिश्य से कहा बहुत प्यास लगी है कहीं से थोड़ा जल ले आओ कहीं से थोड़ा जल ले आओ शिश्य ने आस पास देखा वहाँ एक छोता सा पोखर था पोखर में एक बैल जल पी रहा था शिश्य वहीं से जल लेने के लिए आगे बरहा उसे देखकर बैल दर गया और जल से होता हुआ निकल भागा इससे जल गंडा हो गया शिश्य ने सोचा गंडा जल गुरु के लिए ले जाना ठीक नहीं होगा वह फिर आगे बरहा चारो तरफ देखा पर उसे जल का दूसरा श्रोत दिखाई नहीं दिया वो ठक गया वापस आकर उसने सारी घतना बुद्ध को सुनाई शिश्य की बात सुनकर बुद्ध मुस्कुराए और बोले पुना तुम उसी पोखर के पास जाओ अगर इस बार भी जल गंदा हो तो कुछ समय रुक जाना पर जल लेकर ही लौटना बुद्ध की आज्या मानकर शिश्य वहाँ पुनाह गया इस बार उसने देखा की जल निर्मल है गंदगी नीचे बैठ गई है शिश्य अब पात्र में जल भर कर बुद्ध के पास लौटा बुद्ध ने उसे पास बुला कर कहा इस चोटी सी बात को तुम सदा याद रखना इससे तुम्हें धर्य का पात मिलेगा जब भी तुम्हारा मन अशांत हो तो उसे थोड़ा समय देना मन की मलिंता और अशांती बैठ जाएगी मन अपने आप शांत हो जाएगा बुद्ध की अनमोल बाते सुनकर शिस्ष का छित प्रसन्न हो गया पात्तूर अधरत की सु तुम्हाल कोर खबद अर्ठ थके एक खबद अर्ठ की टाय बार सायलुआ प्रिस्था नमबर पसिस ओटासे डे प्रिस्था पसिस ओटासे ये तो पॉसेस नूबर पिस थाट असे आओ पाथ में आये कुछ सब्द के अर्थ जाने बिश्राम आराम ब्रिक्ष पेर पोखर छोटा तालाब श्रोट उच्स ठक ठकान वापस लोटना गंडा मेला निर्मल साफ स्वच अन्मोल अमूल्य चित मन गंदगी मेल प्रसन आनंद बिश्राम मने जिरोनी ब्रिक्ष मने गोश पोखर मने होरू पुखुरी श्रोट मने उठख पानीर उठख ठक मने ठकान भागोलगा वापस मने खुरियोह गंडा मने लेतेरा निर्मल मने साफा अन्मोल मने उमूल्य चित मने मन गंदगी मने लेतेरा अरू प्रसन मने आनंद खुफुरण के लोज मने लेतेरा